विशाल जन्ता पार्टी ने उड़ाई राज नितिक दलो की नीन विशाल जन्ता पार्टी के तत्वधान में 4 जुलाई 2021 को मुझफवन अगर बाइपास परकारे करता हूँ और पदाधी कारे ने किया विशाल जन्सभा कायोजन जन्सभा में 17 जातियों के आरक्षन को लेकर जन्ता ने भरंग कर रोश प्रकट किया तथा केंद्रवे राज्य सरकार की आरक्षन निति के प्रती उदा सीन्ता को देखती वे उपस्तित जन्समुहू ने दी चेतावनी आगे आने वाले 2022 के विधान सभा चुनाओ में हम सब 17 जातियां विशाल जन्ता पार्टी को सत्त आनिक अधिकार है जो उन्हें मिलना ही चाहिए 2022 का सुना लड़े के लिए किस मुत्त पर काम कर रही है विशाल जन्ता पार्टी को सत्रा जातियों को आरक्षन देने का मुता बीज़ेपी ने वादा किया ता वो आरक्षन बीज़ेपी नहीं दे दे सकी तो विसाल जन्ता पार्टी उन सभी 17 जातियों को जब तक उनका समयधानी करिदिगार आरक्षण उन्हें नहीं मिल जाता तब तक विसाल जन्ता पार्टी गरीबों की हग की लेडाई हमेजा लड़ती रहीगी अगर 2022 के सुनाव जबाद विसाल जन्ता पार्टी सत्ता में आती है अजग दी आज मुझे फड़नगर बाइपास के पास नंबर वन टूरिस्ट डवे पर एक मीटिंग का एवजन किया गया है क्या उद्धिस से है मीटिंग करने का इस मुटिंग करने का उटेश है कि 17 जातियों को आरक्षन दिलाना है जो जिसको दिलाने में बहुजन समाज पार्टी समाजवादी पार्टी वीजेपी पार्टी नहीं दे सकी और समाज का वो सोसन करती रही है इसके अलावा हमें विद्वाओं को और सोसित यूज़ों को ब बुजर्ग और विद्वाओं को उचित पेंशन का परबंद करना है पार्टी के सारे कार्यकर्म जो है वो समाज हित में होंगे जो किसी पार्टी में आल तक नहीं किये सिरफ कश्चप समाज का गड़ेरिया समाज का कुमार समाज का शोसन ही किया है आरक्षन के नाम पर आज देख देखें आने वाले 2022 के आगामें चुनाओं में क्या रहनित रही विशाल जन्दा पार्टी की विशाल जन्दा पार्टी 2022 के चुनाओं में अब सभी शिटों पर 25 उस्तर प्रदेश में अपने कंड़ीडेट उता रहेंगे और सारा कश्चप समाज गड़ेरिया समाज और कुमार समाज एक तरफा और डालेगा इस बार बता देंगे सरकारों को कि इनकी संख्या कितनी है जीत हार का फैंचला यही लोग करते हैं आज बार बताएंगे कि कौन जीतेगा कौन हारेगा सरकार नहीं बनने देंगे उत्तर परदेश में किसी भी बार देगी